आज दाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर अपने सभी गनित रसायन विज्ञान भौतिक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोड़ो खीचो एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरट वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउ पेरिज़ कि चाहै चल्ब देखते हैं इसको उत्तर कि हमारा पहला विकल्ब है कैम गीम के एम के केम यंद्फा कैम बैंब क्वितित हों संभण बंडल में जाइलम और फ्लूम के बीच में इनमा विताय जिसे हम जाहिलम नीचे क्या होगा फ्लोयम ठीक है और इनके बीच में ठीक है क्या होगा ये एदा एदा को हम क्या बोलते हैं कैम्बियम ठीक है इसी को हम क्या बोलते हैं कैम्बियम चलिए अब कार्पस देखते हैं कार्पस क्या होता है कार्पस होता है मेरिष्टेम का आंत्रिक द्रबमान क्या होता है इसे लेकेंगे हम मेरिष्टेम का आंत्रिक द्रबमान आंत्रिक द्रब अब देखते हैं एंडोडर्मिस एंडोडर्मिस क्या होता है जड के कॉर्टेक्स में कोशी काउं की एक आंत्रिक परत क्या होती है जड के कॉर्टेक्स में कोशी काउं की एक आंत्रिक परत किसकी कोशी काउं की आंत्रिक परत चलिए अब देखते हैं परसाइक लिए जड़ों की साखाउं का बिकास एंडोजीनेस होता है आंत्रिक प्रूप से होता है कैसा होता है जड़ों की साखाउं का बिकास जड़ों शाखाउं का बिकास कैसा होता है एंडोजीनेस मतलब आंत्रिक प्रूप से आंत्रिक प्रूप से होता है आंत्रिक कैसा होगा आंत्रिक प्रूप से होती है इन साखाओं के निकलते समय पेरिसाइकल की कोशिकाएं मेरिस्टिमेटिक हो जाती है और बाहर की तरह ब्रद्दी करती है ठीक है तो कोशिक इन साखाओं की निकलते समय पेरिसाइकल की कोशिकाएं क्या हो जाती है पेरिसाइकल की कोशिकाएं क्या हो जाती है между हो जाती है और बाहर की तरफ ब्रद्धी करते हैं बाहर की तरफ ब्रद्धी इसी तरह से lateral साखाओं का विकास होता है जब pericycle की कोशिए marrying और बाहर की तरफ ब्रद्धी करते हैं तो हमारा अत्तर क्या होगा pericycle चलिये से लिखते थे तर होगा हमारा 10 पेरिसाइजर धन्यवाद